कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत एक है। किसी एक व्यक्ति के पीछे देश के सारे चोर इकट्ठा होके और ये बात अगर कर रहे हैं तो ये समझ लेना चाहिए कि इस देश की बागडोर किसी एक ईमानदार व्यक्ति के हाथों में टी शर्ट पे कोई सियासत नहीं, राहुल गांधी अपना संघर्ष कर रहे हैं, हर व्यक्ति को अपनी पार्टी के लिए संघर्ष करना चाहिए।
टी शर्ट पे चल रहे हैं पूरी ठंड ठंड नहीं लग रही उनको।
नहीं नहीं, अरे टी शर्ट पे चल रहे हैं तो वो कौन सी बड़ी बात है।
नमस्कार, मैं हूँ राजकुमार पांडे। आज हमारे साथ मौजूद हैं बातचीत करने के लिए लोकसभा सांसद संगम लाल गुप्ता जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
सर, इस समय देश में सबसे बड़ी सियासत जो हो रही है वो भारत जोड़ो यात्रा पे हो रही है। राहुल गांधी कन्याकुमारी से लेकर और कश्मीर से कन्याकुमारी यात्रा कर रहे हैं, तो क्या अपनी जमीनी सियासत तलाश रहे हैं ऐसा कुछ?
देखिए, पहले तो अपने पार्टी को जोड़ ले में, उनके पार्टी के बड़े बड़े नेता उनकी पार्टी छोड़कर चले गए। भारत अपने आप में जुड़ा हुआ है, भारत जोड़ने की उनको आवश्यकता नहीं है। अपना घर देखें और अपनी पार्टी देखें।
लगातार राहुल गांधी जी चूंकि जितने वो जनसभा किए यात्रा के दौरान अपने BJP और आरएसएस उनके मुख्य निशाने पे थे, उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, BJP भाई आरएसएस को तो निरंतर देश के कई बार उन्होंने कई तरह की टिप्पणी किया है कि ये देश विरोधी संगठन है, और भाई उनकी पार्टी है, उनको संघर्ष भी करना चाहिए। और रही बात भारतीय जनता पार्टी की, तो भारतीय जनता पार्टी ने अगर उनको इतनी ही चिंता होती राहुल गांधी जी को, तो इस देश में निरंतर कांग्रेस की सरकार रही है और 370 का मुद्दा हो, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के एजेंडे में था कि कश्मीर से कन्याकुमारी तक भारत एक है, और हमारी सरकार आने के बाद हमने 370 और 35 से हटाने का काम किया। राम मंदिर का मुद्दा 400 सालों से था, कांग्रेस की सरकार रही इस देश में आज़ादी के बाद, मगर निरंतर उनके वकील और उनके पार्टी के नेता निरंतर उसका विरोध करते रहे, इसको आगे बढ़ाया जाए, इसको सुनने की आवश्यकता नहीं है। तो भारतीय जनता पार्टी इस देश के, इस समाज को, देश की एकता को, देश की अखंडता को, राष्ट्र के निर्माण के लिए भारतीय जनता पार्टी ही सोच सकती है। कांग्रेस ने निरंतर तुष्टिकरण की राजनीति की है, जातियों की राजनीति की है, चाहे कांग्रेस की बात हो, चाहे सपा की हो, चाहे बसपा की हो, ये लोग देश के और प्रदेश के हित में काम नहीं किए हैं। ये लोगों ने अपने परिवार को बढ़ावा देने के लिए, भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने के लिए और निरंतर भ्रष्टाचार में लिप्त रहे हैं। चाहे कांग्रेस का इतिहास उठा के देखा जाए और उनसे शासन काल में अगर किसी लेखक को मिले तो भ्रष्टाचार की एक बुक लिख सकता है। इतना भ्रष्टाचार उनके शासनकाल में हुआ है। माननीय देश के प्रधानमंत्री के नेतृत्व में 2014 में सरकार बनी है और आज तक जिस भी प्रदेश में हमारी सरकार रही, केंद्र में हम दोबारा भारतीय जनता पार्टी की बहुमत की सरकार मोदी जी के नेतृत्व में, उत्तर प्रदेश में योगी जी के नेतृत्व में, आपने कहीं सुनने को भी नहीं मिला होगा कि हमारी सरकार में कोई भ्रष्टाचार में चाहे मंत्री हो, चाहे हमारे नेता हो, कहीं कोई लिप्त नहीं है। और उनकी सरकार में निरंतर रोज सुबह अखबार पढ़ते थे तो करोड़ों अब्जों के भ्रष्टाचार मीडिया के माध्यम से देश की जनता को जानने को मिलता था। तो देश की जनता ने इन क्षेत्रीय पार्टियों को और कांग्रेस को नाकार चुकी है, उनके चाल और चरित्र को पहचान चुकी है और भारतीय जनता पार्टी के प्रति देश और प्रदेश की जनता को विश्वास।
अभी 2018 में लोकसभा चुनाव हुआ, उसमें भी वही कंडीशन थी और 2024 में भी लोकसभा चुनाव होने हैं। तो मसला यहाँ फंसा है विपक्ष में कि एक अनार सौ बीमार जैसी, मतलब प्रधानमंत्री के चेहरे को लेकर खींचतान जारी है। उधर ओवैसी कह रहे हैं कि आप जो है इकट्ठे हो जाइए, अगर मोदी जी को 2023 में अगर 24 में उनको हराना है। राहुल गांधी को बोल रहे हैं प्रधानमंत्री का चेहरा मार रहे हैं, ममता बनर्जी अलग, नीतीश कुमार अलग परेशान हैं।
देखिए, देश के किसी एक व्यक्ति के पीछे देश के सारे चोर इकट्ठा होके और ये बात अगर कर रहे हैं तो ये समझ लेना चाहिए कि इस देश की बागडोर किसी एक ईमानदार व्यक्ति के हाथों में है।
अब अगर सपा की बात करें तो अखिलेश यादव लगातार BJP पर, योगी सरकार पर अपने नेताओं और कार्यकर्ताओं पर प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है कि प्रशासन उन्हें लगातार जेल भेज रही है और प्रताड़ित कर रही है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी कोई बदले की भावना से राजनीति नहीं करती है, मगर जो भारत, जो कोई भी हो, समाज में अराजकता फैलाने की अगर कोशिश करेंगे तो उनके ऊपर कार्रवाई होगी।
अभी अखिलेश यादव पुलिस मुख्यालय पहुँचे थे, उनके सोशल मीडिया का जो हैंडलर था उसे गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया पुलिस ने। तो मुख्यालय पहुँचे तो उन्होंने चाय, पुलिस मुख्यालय में उन्हें चाय ऑफर की गई, तो चाय के लिए उन्होंने कहा कि मुझे भरोसा नहीं, मैं आपकी चाय नहीं पीऊंगा, हो सकता है मुझे जहर मिला दिया जाए इसमें। तो इस पर
देखिए, हमारे समाज में और समाज की रक्षा और सुरक्षा हमारी पुलिस प्रशासन करती है, न्याय देने का भी काम करती है। और जब माननीय अखिलेश यादव जी को पुलिस के ऊपर भी भरोसा नहीं है तो ये प्रदेश की जनता देख भी रही है, समाज भी देख रहा है कि उनके इस बयान पे हमारे पुलिस के जवानों के ऊपर जो निरंतर मेहनत करके समाज की रक्षा और सुरक्षा करते हैं, इससे आघात पहुंचा है उनको। ऐसी टिप्पणी माननीय अखिलेश जी को नहीं करनी चाहिए।
शिवपाल यादव ने कहा कि डिंपल यादव पर निन्यानवे अगर टिप्पणी मतलब अभद्रता के मामले जो टिप्पणी करेंगे और निन्यानवे पार हो जाएगी तो बर्दाश्त नहीं करेंगे।
अब देखिए भी, राजनीति में हर नेता और हर पार्टी के नेता एक दूसरे के ऊपर टिप्पणी करते हैं और उसमें ऐसा कोई आलोचना वाली बात उस तरीके से नहीं होती है। तो अपने अपने विचार हैं, अपने अपने क्या नहीं पार करना है, क्या पार करना है, ऐसी जब नौबत आएगी तो हमारा जो प्रशासन है, यही प्रशासन उनके शासन काल में भी काम किया है और यही प्रशासन आज भारतीय जनता पार्टी के शासन काल में भी काम कर रहा है। यही अधिकारी उनके शासन काल में रहे, क्योंकि प्रदेश का मुखिया अगर ईमानदार है तो उसके नीचे के प्रशासन के कार्य करने वाले जो अधिकारी होते हैं वो भी उसी की मंशा के अनुरूप ही चलते हैं।
बिहार के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने एक बहुत विवादित बयान दिया है। उन्होंने कहा कि रामचरित मानस पाठ और मनुस्मृति और गोलवलकर की एक पुस्तक को उन्होंने उल्लेख किया और कहा कि ये जो है महिलाओं को रोकती है, उस पर बहुत सियासत उन्होंने कहा इसे फाड़ कर फेंक देना चाहिए और जला देना चाहिए।
कि रामचरितमानस के ऊपर ऐसी टिप्पणी करना बहुत ही निंदनीय है। रामचरितमानस, राम, प्रभु श्री राम हमारे आराध्य हैं और पूरे देश की जनता उनको अपना आराध्य मानती है और हमारे उन्हीं के कार्यों को जिस तरीके से उन्होंने एक युग में जब वो अवतरित हुए थे, जिस तरीके से उन्होंने कर्म किया है, जिस तरीके से उन्होंने एक आदर्श मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम तो मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की जो उपाधि है, एक आदर्श के तौर पर इस देश की जनता देखती है और उनके बारे में इस तरीके से टिप्पणी करना माननीय मंत्री जी को शोभना शोभा नहीं देता है।
अभी जो है 2024 में लोकसभा चुनाव है तो लोकसभा चुनाव में अब की बार BJP कितने पार, क्या उम्मीद और क्या आंकड़ा?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी विकास को लेकर जनता के बीच में जाती है और भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता निरंतर विकास की चर्चा और हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी ने, आपने देखा होगा कभी माननीय देश के प्रधानमंत्री माता जी का अंतिम संस्कार में उन्होंने एक सामान्यतः, जैसे एक समाज में एक सामान्य परिवार, गरीब परिवार जिस तरीके से अपने परिवार का अंतिम यात्रा निकालता है और एक सार्वजनिक स्थान पे जहां सारे समाज के लोगों का अंतिम संस्कार होता है, ऐसे उन्होंने किया। एक आदर्श और एक मिसाल कायम किया। तो हम मोदी जी के नेतृत्व में जनता के बीच में जाते हैं और देश की जनता मोदी जी के ऊपर विश्वास किया है। उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से विकास, भ्रष्टाचार मुक्त उत्तर प्रदेश, भयमुक्त उत्तर प्रदेश और एक उत्तम प्रदेश, पूरे देश और दुनिया से बड़े-बड़े उद्योगपति उत्तर प्रदेश की तरफ पलायन किए हैं उद्योग लगाने के लिए और यहाँ से गुंडे माफिया पलायन किए हैं उत्तर प्रदेश छोड़कर भाग जाने के लिए। और ये सब सारे चीज़ों को देखते हुए इस बार भारतीय जनता पार्टी और जनता का विश्वास जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के प्रति है, हम 80 की 80 सीट, जब आपने देखा कि हम आजमगढ़ की सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीता और रामपुर की सीट भारतीय जनता पार्टी ने जीता है, तो उससे आप उदाहरण लगा सकते हैं कि इस बार 2024 में उत्तर प्रदेश में सारी पार्टियों का कितना भी बड़ा गठबंधन हो, सबका सफाया हो जाएगा, क्योंकि ये देश और प्रदेश की जनता का विश्वास है मोदी जी।
कांग्रेस ने कहा है कि सौ के पार नहीं जाएगी BJP.
अब जब जिसके पास कुछ बचा ही नहीं है मुक्त हो गई है देश से, अब उसको ऐसी बातें करना शोभा नहीं देता है। ये तो खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे।
मेरा आखिरी सवाल आपसे है कि एक बड़ी सियासत हो रही, कश्मीर से कन्याकुमारी यात्रा जा रही राहुल गांधी की, और इतनी ठंड है और ठंड में एक टी शर्ट पर राहुल गांधी जी अपनी पूरी यात्रा कर रहे हैं, तो टी शर्ट पर बहुत सियासत हो रही है, आप क्या कहना चाहेंगे इस पे?
देखिए, टी शर्ट पे कोई सियासत नहीं, राहुल गांधी अपना संघर्ष कर रहे हैं, हर व्यक्ति को अपनी पार्टी के लिए संघर्ष करना चाहिए।
टी शर्ट पे चल रहे हैं पूरी ठंड में, ठंड नहीं लग रही उनको।
नहीं नहीं, अरे टी शर्ट पे चल रहे हैं तो वो कौन सी बड़ी बात है, चलना चाहिए, संघर्ष करना चाहिए। अपनी पार्टी के वजूद को अगर बचाना है उनको, कांग्रेस समाप्त हो चुकी है, तो अगर टी शर्ट पहनकर घूम रहे हैं तो कोई बड़ी बात तो है नहीं।
यूनिफॉर्म सिविल कोड पर आप क्या कहें, बहुत सियासत हुई, मामला सुप्रीम कोर्ट में है।
देखिए, जो मामला सुप्रीम कोर्ट पे है उसके बारे में कोई टिप्पणी करना ठीक नहीं है। जो न्यायालय निर्णय लेगी वो सब सर्वमान्य होगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। तो ये थे हमारे साथ लोकसभा सांसद संगमलाल गुप्ता जी। मैं राजकुमार पांडे, Lalluram.com, प्रतापगढ़।